बस पूरे भारत से सिर्फ़ सिक्स स्टूडेंट्स ऑनलाइन जाके फॉर्म भर सकते हैं इसका।
हाँ ऑनलाइन भर।
एट्थ का बच्चा कंपीट करता है इलेवेंथ तक के बच्चों से।
इसमें हर एक रीजन से जो है वन एटी स्टूडेंट्स इसके लिए सेलेक्ट होते हैं।
छह सवाल तीन घंटे में करने हैं भाई।
RMO हुआ तो उसमें भी फिर ये olympiad वाला से ही उसमें प्रिपरेशन की।
हम्म। हम्म। मैथ्स में कब से इंटरेस्ट था? बचपन से?
मैथ्स तो सर बचपन से ही इंटरेस्ट था।
बहुत बढ़िया, एकदम देखो सिंपल सी बात है, नहीं हुआ तो फिर आएँगे। देखिए क्यों आए हैं आपसे बैच में, आपसे मिलने। एक बच्चा भी आया हुआ है। आइए हर्ष। तो देखिए एक बच्चा आया हुआ है, इनका नाम है हर्ष आनंद। और हर्ष आनंद ने अभी रीजनल mathematics olympiad में बहुत अच्छे नंबर हासिल किए हैं और सेलेक्ट हो गए हैं। अभी इनका INMO का पेपर भी है, तो थोड़ा इनसे बात करते हैं कि रीजनल maths olympiad क्या होता है। आप ही के बैच के, नीव बैच के ये हैं, तो इनसे थोड़ा बात करते हैं कि कैसे olympiad में पहुँचे। हाँ हर्ष, तो ये RMO क्या होता है बताएँ।
सर RMO होता है रीजनल mathematics olympiad.
हम्म
सर ये जो IMO होता है इंटरनेशनल mathematics olympiad, उसके लिए इंडिया जो टीम सेलेक्ट करता है उसमें पांच स्टेट
हम्म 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 मतलब इंडिया अपनी टीम सेलेक्ट करता है IMO के लिए, तो इंडिया की टीम बनेगी international maths olympiad की।
IMO के लिए six student international maths olympiad के लिए छः स्टूडेंट सेलेक्ट होंगे।
और कितने लोग सेलेक्ट होंगे इसमें? बस पूरे भारत से सिर्फ six students international maths olympiad के लिए। मतलब आप भारत को रिप्रेजेंट करोगे इंटरनेशनली, है ना?
यस
और इसके लिए सिर्फ छह बच्चे सेलेक्ट होंगे पूरे भारत से।
यस
तो क्या प्रोसेस होता है इसका?
सर इसका पांच स्टेज होता है।
पांच स्टेट होता है, ठीक है।
तो सर फर्स्ट स्टेज होता है इसमें IOQM, Indian Olympiad qualifier in mathematics, और सेकेंड स्टेज होता है फिर RMO, regional mathematics olympiad, IOQM।
हम्म हम्म पहला स्टेप होता है IOQM, ये कैसे होता है बताएं?
सर ये इसमें जो है थर्ड, इसमें थर्टी क्वेश्चन आते हैं, इंटीजर बेस्ड क्वेश्चन होते हैं वो, जिसका आंसर जीरो टू नाइन्टी नाइन होता है।
थर्टी क्वेश्चन आते हैं टीचर। ये कहाँ होता है? आपके स्कूल में, शहर में, डिस्ट्रिक्ट में?
इसको नहीं सर, मतलब हर एक हर एक डिस्ट्रिक्ट में एक सेंटर होता है, तो उसमें नो, हाँ पैसा लगता है बहुत, वन ट्वेंटी फाइव।
कुछ पैसा लगता है इसका? कैसे भर सकते हैं इसका फॉर्म?
सर इसमें यह है कि कोई भी स्टूडेंट जो कि इंडियन है, कोई भी स्टूडेंट जो कि इंडियन है और एट टू ट्वेल्थ में है तो वो इसको मतलब इसके लिए अपीयर कर सकता है।
हाँ। हम्म सब इंडियन ही है ना बैच में, नेपाली तो नहीं है कोई मेरा प्यारा बच्चा? <laughs> तो कैसे ऑनलाइन जाके फॉर्म भर सकते हैं इसका?
हाँ ऑनलाइन भर सकते हैं फॉर्म।
IOQM का फॉर्म भरो, सबसे पहले IOQM का पेपर दो।
हाँ IOQM का पेपर।
अब IOQM का पेपर आप हर्ष बेटा अभी नाइन्थ क्लास में हो, ठीक है, पर आपका कंपटीशन होता है क्लास एट्थ से क्लास इलेवेंथ, ट्वेल्थ का तो अलग करते हाँ।
यस सर, ट्वेल्थ तक। हाँ ट्वेल्थ का अलग कट ऑफ होता है,
तो क्लास एट्थ से पेपर सेम होता है ना, ट्वेल्थ वालों का भी सेम होता है, पर जो कट ऑफ होता है वो एट्थ से इलेवेंथ।
पेपर सबके लिए सेम होता है। हाँ सेम, एट टू अलेवेंथ के लिए होता है,
तो एट्थ का बच्चा कंपीट करता है इलेवेंथ तक के बच्चों से, और आप हो नाइन्थ के, तो आपने इलेवेंथ के बच्चों को भी कंपटीशन दे के यहाँ पर हासिल किया।
नाइन्थ। Yes sir.
तो क्या सिलेबस इसका कैसा होता है फिर?
सर इसका सिलेबस तो मेनली जो होता है, मेनली इसमें चार टॉपिक होते हैं, ज्योमेट्री, उसके बाद permutation and combination, number theory और अलजेब्रा।
हम्म हम्म hmm नहीं बेटा रिकॉर्डेड नहीं है, थोड़ा आवाज़ आप थोड़ा तेज करके बोले।
इनको बच्चों को कह रहे हैं कि कौन सा Exam है, तो देखिए ये इंटरनेशनल maths olympiad होता है, जिसमें भारत की तरफ से भारत के छह होनहार छात्र हमारे देश को रिप्रेजेंट करते हैं इंटरनेशनली, विदेश में, है ना। सारे देश से कंपटीशन होगा कि भाई मैथ्स किस देश की सबसे अच्छी है, उसमें कोई डाउट ही नहीं है, सबसे अच्छी मैथ्स तो भारत देश की रही है, रामानुजन हमारे हैं भाई, है ना। तो उसके लिए कंपटीशन होता है। छह बच्चे पूरे भारत से सेलेक्ट होंगे और वो कैसे सेलेक्ट होंगे उसका प्रोसेस हर्ष यहाँ बता रहे हैं। सबसे पहले IOQM का पेपर होगा जो कि आपके शहर में या आपके डिस्ट्रिक्ट में होगा, तो ये डिस्ट्रिक्ट लेवल पे हुआ।
हाँ डिस्ट्रिक्ट।
फिर इसमें क्वालिफाई करना है, फिर क्या होगा,
इसके बाद सर RMO का पेपर होता है।
फिर regional maths mathematics Olympiad होगा, ठीक है।
mathematics olympiad. यस सर ये हाँ पूरे देश को जो है थर्टी वन रीजन में बांटा जाता है।
इसमें रीजन बढ़ जाती हैं, तो पूरे देश को 31 रीजन्स में बांट देते हैं।
यस सर
और फिर वहां से कितने बच्चे सेलेक्ट करते हैं,
हर एक रीजन से जो है सर एट टू अलेवेंथ कैटेगरी में थर्टी स्टूडेंट्स और हाँ और ट्वेल्व स्टूडेंट ट्वेल्थ के लिए।
एट से इलेवन कैटेगरी में 30। यानी अगर आ, इनके क्लास की बात की जाए तो लगभग कुछ आपके आ, कितने नब्बे आसपास, हाँ 93 स्टूडेंट्स।
नाइन थर्टी टोटल। हाँ।
तो यहाँ से सेलेक्ट हुए लगभग तिरानवे students, right,
तो sir nine thirty students.
930, हाँ तीस हो गया ना, तीन पकड़, तो 900 बच्चे सेलेक्ट होते हैं पूरे भारत से। अब क्या पेपर होगा,
इसके बाद सर होता है Indian national mathematics olympiad INMO
INMO, Indian national mathematics olympiad, और यहां से सेलेक्ट होंगे छह बच्चे हैं।
olympiad. INMO के लिए थर्टी स्टूडेंट सेलेक्ट होते हैं और उसके बाद I N M O T C का कैंप लगता है, उसमें फिर टीम सिलेक्शन टेस्ट होता है, उसमें फिर सिक्स स्टूडेंट को जो है
हाँ हाँ, तो यहाँ पे फिर एक कैंप लगेगा और फिर इससे छह, यहाँ से छह बच्चे, और ये देश को रिप्रेजेंट करते हैं।
हाँ छः बच्चे इसके लिए सेलेक्ट होंगे। यस सर
तो ये लंबा प्रोसेस पूरा है। और अभी हर्ष आप कहाँ पहुंचे हो?
अभी हम inmo के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं।
अब ये यहाँ पे पहुंच गए हैं, 930 बच्चों में है जो सेलेक्ट हो गए हैं।
यस सर
अब ये inmo का पेपर देने जा रहे हैं। पूरा प्रोसेस बता दीजिए, आप कहाँ से हो बच्चे पूछ रहे हैं। This is live class. हाँ बेटा लाइव क्लास है। How to fill school से इसका फॉर्म IOQM का तरीका क्या है भाई, तरीका एक बार फिर से देख लें। देखिए बहुत कम अवेयरनेस है हर्ष इसकी, है ना।
हाँ यस सर
हमारे समय में हम ही को नहीं पता था, कभी ना किसी ने बताया, सब बड़े होके पता चलता है। तो बहुत से बच्चे अपने ग्रामीण क्षेत्र, इवन शहर वाले क्षेत्र में भी बच्चों को नहीं पता है। तो सबसे पहले IOQM का पेपर होगा, ये होगा आपका डिस्ट्रिक्ट लेवल पे।
डिस्ट्रिक्ट लेवल पे।
इसका फॉर्म कहाँ मिलेगा बताएं इनको,
इसका form H B C S C के Website पर ऑनलाइन कोई भी स्टूडेंट जो कि एट टू ट्वेल्थ में H B C S C के official website Homi Bhabha
कौन सी Website पे? H B C S C, हाँ होमी भाभा जी की, H B C S E, इस Website पे आप जाएं, इस Website पे आप IOQM का फॉर्म भर सकते हैं।
हाँ तो उसमें C S C S E
लगभग कितने रुपए का होता है?
वन ट्वेंटी फाइव
एक सौ पच्चीस रुपए का। ठीक है भाई, कोई ज़्यादा पैसा नहीं है। फिर यहाँ से आप सेलेक्ट हो।
उसके बाद हाँ इसमें थर्टी क्वेश्चन आते हैं जो कि इंटीजर बेस्ड रहते हैं ज़ीरो टू नाइन्टी नाइन तो उसमें फिर इसमें फिर फ़र्स्ट स्टेज क्वालिफाई होता है तो इसके हिसाब से जो है इसमें हर एक रीजन से जो है वन एटी स्टूडेंट्स इसके लिए सिलेक्ट होते हैं एक सौ अस्सी बच्चे।
हाँ। हम्म। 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 एक सौ अस्सी बच्चा सेलेक्ट होता है हर रीजन से।
हम्म।
इसमें तो बहुत ढेर सारे रीजन होंगे।
हम्म थर्टी नहीं यही थर्टी वन रीजन ये थर्टी वन रीजन ही है।
अच्छा।
तो इसमें फ़र्स्ट सबसे पहले तीस बच्चे सेलेक्ट होते हैं फिर उसके बाद RMO का क्या ये होता है Exam होता है RMO होता है लेकिन RMO जो होता है वो सब्जेक्टिव पेपर होता है।
हम्म। फिर RMO होगा। हम्म।
सब उसमें डिटेल प्रूफ के साथ zero to ninety nine integer based रहते हैं IOQM और RMO जो होता है उसमें सब्जेक्टिव लिखना पड़ता है डिटेल सॉल्यूशन।
और IOQM आपका objective. हम्म हम्म। हम्म तो IOQM आपका इंटीजर टाइप होता है और RMO आपका सब्जेक्टिव होता है।
हाँ इंटीजर सब्जेक्टिव होता है।
हम्म इसमें कितने सवाल आते हैं?
इसमें छः क्वेश्चन रहते हैं और आपके पास तीन घंटे का समय रहता है।
हाँ और बेहतरीन सवाल होते हैं।
उसके बाद हाँ जिस
हाँ। छह सवाल तीन घंटे में करने हैं भाई। कर लोगे आप लोग तो बड़े आसानी से, है कि नहीं?
फिर सर उसके बाद इसमें से हर एक हाँ तो उसके बाद फिर INMO का Exam होता है।
फिर फिर प्रोसेस हो गया सेव सही। हम्म।
INMO में भी सिक्स क्वेश्चन आते हैं और उसके लिए साढ़े चार घंटे मिलते हैं।
हाँ। अभी INMO की तैयारी कर रहे हो आप पीडब्ल्यू के साथ लग के एकदम, बहुत बढ़िया।
हाँ अभी पीडब्ल्यू के साथ।
कैसे आप कहाँ से पढ़ रहे थे, कैसे पीडब्ल्यू का वो olympiad वाला चैनल, थोड़ा सा वो जर्नी बताएं। पहले ये बताएं आप कहाँ से हैं?
हम बिहार में फॉरबिसगंज से हैं।
हम्म।
वहाँ पे फिर मतलब olympiad वाला चैनल स्टार्ट हुआ था IOQM से दो महीने पहले। तो उसके IOQM के बारे में मुझे वहीं से पता चला olympiad वाला से।
हम्म। किसने बताया, चैनल कैसे देखा?
तो सर शिवेंदु सर थे उनका मतलब उन्होंने चालू किया था तो उसमें फिर पता हाँ तो उसमें पता चला IOQM के बारे में कि ये अच्छा मतलब बहुत ही प्रेस्टिजियस Exam है।
हाँ। हाँ, अच्छा शिवेंदु सर को देखा, ठीक है। हाँ। हाँ।
तो फिर मैंने
माइक थोड़ा ऊपर कर लो, कह रहे हैं हर्ष भाई की आवाज़ नहीं आ रही।
तो उसमें बहुत मतलब दो महीने लगभग तैयारी की, फिर उसके बाद उसमें IOQM में सेलेक्ट हो गया।
हम्म।
तो उसके बाद फिर RMO हुआ तो उसमें भी फिर ये olympiad वाला से ही उसमें प्रिपरेशन की तो उसमें फिर डेली डीपीपी आते थे, क्वेश्चन आते थे तो प्रैक्टिस करता था।
हम्म। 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 मैथ्स में कब से इंटरेस्ट था?
और मैथ्स तो सर बचपन से ही इंटरेस्ट था मैथ्स में।
बचपन से? बचपन से।
Yes sir
पूरे भारत में अभी 930 बच्चा सेलेक्ट हुआ है, और वो भी class eighth, nine, tenth, eleventh, इन सभी क्लासेस को मिला के एट्थ, नाइन, टेंथ, इलेवेंथ, पूरे भारत में जितने बच्चे हैं class eight, nine, tenth, eleven, इन सबको मिला के लास्ट में 930 बच्चा सेलेक्ट है, उसमें से आप एक हैं।
yes sir yes sir yes sir
और अभी आपको जाना है लास्ट में यहाँ पे, कैसी तैयारी है?
तैयारी सर हाँ अपना जो बेस्ट जितना कर सकते हैं उतना हम कर रहे हैं।
हाँ। नहीं हुआ तो?
नहीं हुआ तो फिर नेक्स्ट ईयर।
बहुत बढ़िया, एकदम देखो सिंपल सी बात है, नहीं हुआ तो फिर आएंगे, अभी नाइन्थ में फिर टेंथ में आएंगे,
अभी अभी तो बहुत कम है पर नेक्स्ट ईयर के तो एक साल थ्री सिक्सटी फाइव डेज आराम से तैयारी करेंगे।
जम के तैयारी कर लेंगे। बहुत बढ़िया। तो बहुत से बच्चे यहाँ olympiad वाला चैनल देखते ही नहीं है, तो देखिए भाई अगर आपको इस तरह के olympiad में इंटरेस्ट है तो आपको ये चैनल देखने चाहिए, वहाँ से पढ़ाई करना। अच्छा, क्या फ़ायदा होगा अगर मैं यहाँ पहुँच जाता हूँ तो?
सर यहाँ यदि हम इंडिया को रिप्रेजेंट करते हैं तो जो भी मतलब IMO में रिप्रेजेंट करता है किसी भी कंट्री को, तो उसमें तो कुछ होता है कि गोल्ड, ब्रॉन्ज और सिल्वर मेडल होता है। उनके अलावा उन सब का जो है ऑनरेबल मेंशन होता है। तो यदि आप IMO में किसी भी देश को रिप्रेजेंट कर रहे हो तो दुन, मतलब दुनिया के जितने भी कॉलेज हैं, जो अच्छे कॉलेज हैं, उन सब में आप जो है डायरेक्ट एडमिशन ले सकते हो।
बहुत बढ़िया। मतलब मोदी जी मिलेंगे आप लोग से कि नहीं सेलेक्ट होने के बाद?
वो पता नहीं।
चलिए हम रिक्वेस्ट करेंगे इस चीज़ की, फिर तो, तो होना चाहिए ना, छः बच्चा सेलेक्ट हो रहा है तो।
तो मतलब अधिकतर बच्चे जो इंडिया को रिप्रेजेंट करते हैं वो एमआईटी में जाते हैं, क्योंकि मतलब डायरेक्ट वहाँ से सिलेक्शन एमआईटी के लिए हो जाता है।
हम्म तो एमआईटी में आप जा सकते हैं। एमआईटी बहुत प्रेस्टिजियस इंस्टीट्यूट है और लास्ट ईयर हमारा एक बच्चा था आईआईटी में रैंक निन्यानवे थी मेरे ख्याल से उसकी, 99 रैंक थी लास्ट ईयर आईआईटी एडवांस में। आईआईटी आप लोग जानते होंगे बेटा, बड़े हो गए, तो आईआईटी में 99 या 92 उसके रैंक थी और वो आईआईटी नहीं गया, वो एमआईटी गया रिसर्च करने। उसको ऐसा है कि मैं कोई थ्योरी फिजिक्स की लिखूं फिर आके भारत के लिए कुछ ऐसा करूं। देखिए कई लोग कहते हैं बाहर पढ़ने नहीं जाना चाहिए, देखिए उसकी भी एक अलग बातें होती हैं। आप काम देश में करो पर इन्फॉर्मेशन बाहर से भी लेके आओ कि बाहर देश क्या कर रहा है, कैसे कर रहे हैं, सीखने को बहुत कुछ मिल जाता है। हम कुछ और कर रहे हैं, वो कुछ और में कर रहे हैं, तो वहाँ से सीखने को बहुत मिल जाता है। अब आपके इतने बड़े साइंटिस्ट हैं नंबी नारायण, तो वो भी बाहर जाके बहुत सीख के आए हैं। तो बाहर सीखने जाने में कोई बुराई नहीं है। हाँ, सीखने के बाद काम आके अपनी मातृभूमि अपने देश के लिए करना चाहिए और वो अच्छी अपॉर्चुनिटी आपको यहाँ से मिल सकती है। बाकी आपको एक एज मिल जाता है कंपटीशन में, है ना,
और जो भी सर मतलब ये मतलब olympiad में शुरुआत से नाइन टेंथ से प्रिपरेशन करता है, उसको फिर जेई में, जेई के मैथ्स में बहुत हेल्प मिलती है, क्योंकि इसमें अधिकतर क्वेश्चन क्रिटिकल थिंकिंग से आता है, तो उसमें ये प्रॉब्लम सॉल्विंग अप्रोच जो है वो डेवलप हो जाती है स्टूडेंट्स में।
बहुत हेल्प मिलती है। हम्म हम्म।
तो वो मतलब आए जेई एडवांस के क्वेश्चन करने के लिए भी क्रिटिकल थिंकिंग जो है बहुत इंपॉर्टेंट।